हलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब उमीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे और अच्छे अच्छे कामों में बीजी होंगे तो फ्रेंट्स आज के वीडियो में हम जानेंगे कि हम कैसे घर पर ही गुढल का पाउडर तयार कर सकते हैं प्रेंट्स आपके घर में अधिकांश लोगों के गुढल के प्लांट्स लगे होते हैं आप उनसे इन फूलों से पाउडर तयार कर सकते हैं ये एक दिन की ही इनकी जीवन होता है उसके बाद ये मुर्चा जाते हैं तो उन फूलों को ही सुका करके आप पाउडर तयार कर सकत वो गुडल का वास्तू में क्या महत्व है और कौन से इसके आउशदी उपयोगे उसका हमने पहले से ही चैनल पर वीडियो बना रखा है जिसका लिंक आपको डेस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा तो फ्रेंट्स हमको पावडर बनाने के लिए चाहिए होगा गुडल का फ्लावर जो हमकी शाम को तोड़के रख लेंगे और उसको हम रोज के रोज इखटा करते हमको जाना है इसमें केरेटिन होता है जो बहुत ही उपयोगी होता है हमाई बालों के लिए आखों के लिए प और यह हमने शाम को तोड़के रखे थे फ्लावर उसके बाद में दूसरे दिन आप देखेंगे कि यह ड्राई होके फ्रेंट्स इस तरह का हो जाएंगे और तीन दिन के अंदर यह पूरी तरह से ड्राई हो जाएंगे कि आप इनको प्रश करेंगे तो यह पावडर बनने लगेगा तो फ्रेंट्स हम जो है रोज के रोज घुड़ल के फ्लावर इस तरह से शाम को तोड़के रख लेते हैं सुखा लेते हैं और उनको हमने एक जार में बंद करके रख दिया था तो यह हमारे पास में इतने सारे ड्राई फ्लावर इनके इखर्टे हो गया हैं अब हम फ्रेंट्स इनको पीस लेंगे आप पीसने के लिए आप कोई भी तरीका ले सकते हैं हम इनको जो है मिक्सर के अंदर पीस रहे हैं तो अब हम इसमें हमारे सारे ट्राई फ्लावर डाल देंगे और फिर उनको पीस लेंगे हम जो है फ्रेंट्स इसमें घर पे ही पाउडर बना के तयार करते हैं उसको आप हेयर पेक के रूप में भी यूज कर सकते हैं आप उसकी टी बना सकते हैं यह देखिए हमने पीस लिया है पाउडर और यह इस तरह का नजर आएगा यह बहुत बैनिफिशल होता है अगर आधा चमत सुबह खाली पे लें तीन दिन तक गाल ब्रडर की पत्री से निकल जाएगी और इसकी बार में अधिक जानकारी आप देख सकते हैं वीडियो में तो फ्रेंट्स उम्मीद है कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ब प्रक्त कि बाए थेंक यू करो आचिंग आए